Hello Dosto, welcome to our channel knowledge with SK. तो आज हम लोग इस वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ आए हैं और वो टॉपिक है हमारा इम्पॉर्टेंट डैम्स इन इंडिया, यानी इंडिया के जितने भी इम्पॉर्टेंट डैम्स हैं उन सभी के बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला है हमारा बगलीहार डैम। क्या है? बगलीहार डैम। तो इसके बारे में देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो इसे जो है बगलीहार डैम को बगलीहार हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट भी कहा जाता है, यानी बगलीहार डैम का दूसरा नाम क्या है? बगलीहार हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट, ठीक है। और देखिए, is projected on the Chenab river, ये जो है चेनाब नदी के ऊपर बना हुआ है बगलीहार डैम। और ये कहाँ पर है? ये Ramban district of Jammu and Kashmir, यानी जम्मू एंड कश्मीर के रामबान डिस्ट्रिक्ट में है। और इसकी ऊंचाई जो है वो है लगभग 143 मीटर और इसकी लेंथ जो है वो है आपकी 317 मीटर, यानी 317 मीटर, ठीक है। तो ये आपका पड़ता है कहाँ? ये पड़ता है आपका जम्मू एंड कश्मीर में। और नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है वहीं पे जम्मू कश्मीर में एक आता है दुलहस्ती डैम, ठीक है। तो इसे भी आपको याद रखना है, दुलहस्ती डैम। और वहीं पे आता है और एक सलाल डैम। तो ये तीनों जम्मू जम्मू कश्मीर के काफ़ी इंपॉर्टेंट डैम्स हैं। एक हो गया आपका बगलीहार डैम, ठीक है, दूसरा हो गया आपका दुलहस्ती और थर्ड हो गया आपका सलाल डैम। तो ये तीनों आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारा भाखड़ा नंगल डैम, ठीक है। तो भाखड़ा नंगल डैम, तो ये इसका लेंथ देखिए, तो इसका लेंथ जो है ये पाँच सौ अठारह पॉइंट सोलह यानी five hundred eighteen point one six metre इसका लेंथ है, यानी लंबाई। और ये हिमाचल प्रदेश में है और ये हिमाचल प्रदेश का सबसे लार्जेस्ट डैम है भाखड़ा नंगल डैम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है हमारा पोंग डैम। पोंग डैम जो है वो ब्यास रिवर के ऊपर बना हुआ है, ब्यास नदी के ऊपर पोंग डैम बना हुआ है। और ये कहाँ पर है? ये आपका हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। और ये हिमाचल प्रदेश का सबसे स्मॉलेस्ट डैम है, ओके। और ये इसका जो हाइट है ये 133 मीटर यानी 133 मीटर का ये ऊंचाई है इसका। और ये इसका लंबाई जो है वह है 1951 यानी 1951 मीटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है हमारा द रंजीत सागर डैम। और ये देखिए, the dam is a part of hydro electricity power project in the state of government of Punjab, ठीक है। ये पंजाब का एक डैम है और ये डैम एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट भी है, ठीक है। जिस तरह बगलीहार डैम था और ये रंजीत सागर डैम, दोनों हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट, यानी यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होता है।
तो नेक्स्ट देखिए, the Ranjit Sagar dam constructed on the Ravi river Ravi, यानी रावी नदी के ऊपर इसे बनाया गया है रंजीत सागर डैम को, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डैम है इंडिया का। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आता है हमारा कौशल्या डैम। कौशल्या डैम जो है ये पंचकुला डिस्ट्रिक्ट हरियाणा में, ओके, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट हरियाणा में है, जो कि यमुना नदी के ऊपर बनाया गया है। कौशल्या डैम यमुना नदी के ऊपर हरियाणा में है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा राणा प्रताप सागर डैम। तो ये है हमारा रावत भाटा चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में पड़ता है। रा, राणा प्रताप सागर डैम कहाँ पर? ये राजस्थान जिला में, आ, मतलब राजस्थान स्टेट में है, ठीक है, चित्तौड़गढ़ में। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारा बनास, या फिर इसे हम लोग कहते हैं बिलास बिसालपुर डैम, ठीक है। तो बिसालपुर डैम के बारे में देखते हैं। तो Bisalpur dam is a gravity dam on the Banas river. ये बनास रिवर के ऊपर बना गया है, बनाया हुआ है, इसलिए इसका नाम बनास भी है या फिर विशाल भी है। Near Deoli in the Tonk district of Rajasthan. ये भी कहाँ पाया जाता है, मतलब बना हुआ है, ये राजस्थान में बना हुआ है, ठीक है, टोंक डिस्ट्रिक्ट में। The dam was completed in the year 1999 for the purpose of irrigation and water supply. तो इस डैम को, बनास डैम को 1999 में बनाया गया था। तो इसका पर्पस क्या था इसे बनाने का, तो वो था आपका इरिगेशन एंड वाटर सप्लाई। तो वाटर सप्लाई और इरिगेशन के पर्पज़ से इसे बनाया गया था, ओके। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारा सरदार सरोवर डैम। तो सरदार सरोवर डैम जो है, इसे शॉर्ट में एस एस डी लिखा हुआ है, Sardar Sarovar dam on the India Indian Narmada river, यानी ये नर्मदा रिवर के ऊपर, नदी के ऊपर बनाया गया है सरदार सरोवर डैम। ये भी इंडिया का काफ़ी इंपॉर्टेंट डैम है। Is located in the village of Kevadia in the state of Gujarat, और ये गुजरात के केवाड़िया स्टेट में स्थित है, ठीक है, लोकेटेड है। तो सरदार सरोवर डैम कहाँ है आपका? गुजरात डिस्ट्रिक्ट, गुजरात स्टेट में। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारा टेहरी डैम। टेहरी डैम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और ये कहाँ है? तो ये in Uttarakhand is the highest dam of India. Tehri ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसे आपको याद रखना है कि सबसे ऊंचा डैम इंडिया में, पूरे इंडिया में सबसे ऊंचा डैम कौन है, तो वो है आपका टेहरी डैम, ठीक है। आप देखिए इसको ऐसे याद रख सकते हैं, टी लिखिए और टी का ये लंबा कर दीजिए, तो इससे आपको ऊंचाई का, हाइट का पता लगेगा। तो इंडिया का सबसे ऊंचा डैम क्या हो गया, टेहरी डैम, ठीक है। विथ ए यूनिक आर्किटेक्चर, यानी इसका आर्किटेक्ट जो है बहुत ही यूनिक है। So unique that is took more than thirty five years in its construction, यानी ये इतना भव्य और सुंदर है कि इसे बनाने में लगभग थर्टी फाइव ईयर्स लग गए, ठीक है। चलिए, और ये कहाँ पाया जाता है, मतलब कहाँ बना हुआ है, तो ये उत्तराखंड डिस्ट्रिक्ट, उत्तराखंड में बना हुआ है। और उत्तराखंड में और भी हैं, तो नेक्स्ट आता है उत्तराखंड में भीमताल डैम, जिसका हाइट है सिक्सटीन पॉइंट वन सिक्स, ठीक है, मीटर। और दूसरा आता है धौली गंगा डैम, ये भी आपका उत्तराखंड स्टेट में है, और इसका जो हाइट है ये है फिफ्टी सिक्स मीटर के आसपास, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा रिहांद डैम।
Rihand dam also known as Govind Ballabh Pant Sagar is the largest dam of India by volume. तो वॉल्यूम के हिसाब से, यानी वॉल्यूम के आंकड़े से अगर देखा जाए तो रिहांद डैम सबसे बड़ा है। वॉल्यूम यानी कहा जाए तो डेंसिटी, यानी यहाँ पर पानी सबसे ज़्यादा इकट्ठा होता है। The reservoir of Rihand dam is called Govind Ballabh Pant Sagar. तो यहाँ का जो रिजर्वायर है उसका नाम क्या है, Govind Ballabh Pant Sagar, and is largest, India's largest artificial lake. और ये एक आर्टिफिशियल लेक है, यानी मनुष्य के द्वारा बनाया गया। नेक्स्ट देखिए कि Rihand dam is concrete gravity dam located at Pipri in Sonbhadra district in Uttar Pradesh India. यानी रिहांद डैम जो है सोन, सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में आपका स्थित है, ठीक है। और देखिए उत्तर प्रदेश में आपका और एक डैम आता है, उसका नाम है अर्जुन डैम। ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, अर्जुन डैम। इसकी जो लंबाई है ये है 5200 मीटर, ठीक है, 5200 मीटर इसकी लंबाई है उत्तर प्रदेश में। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए the three important dams which is the backbone of West Bengal. तो वेस्ट बंगाल में जो तीन डैम है जो बैकबोन कहा जाता है वेस्ट बंगाल का, वो कौन कौन है? एक तो है आपका फरक्का डैम, ठीक है, फरक्का बांध बहुत फेमस है, और या, या इसे फरक्का बैरेज भी कहते हैं हम लोग। दूसरा है दुर्गापुर बैरेज, और थर्ड है आपका कंसावती डैम, ठीक है। ये तीन डैम जो है बंगाल का बहुत ही इंपॉर्टेंट डैम है। Okay, Farakka barrage is multipurpose barrage in Murshidabad, Murshidabad district of West Bengal. तो वेस्ट बंगाल के मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट में फरक्का बैरेज जो बना हुआ है ये एक मल्टीपर्पज़ है, यानी यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस होता है और साथ ही इरिगेशन के पर्पज़ से भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। आ, ये जो है बांग्लादेश बॉर्डर के बहुत ही करीबी में है, करीब में बना हुआ है। This barrage was commissioned in 1972, यानी 1972 में इसे बनाकर तैयार किया गया था। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारा इंदिरा सागर डैम। तो इंदिरा सागर डैम जो है इंडिया का लार्जेस्ट डैम है, is the largest dam in India, ठीक है, यानी लंबाई में सबसे बड़ा है। In terms of volume of water stored in the reservoir, और यहाँ पर जो है लार्जेस्ट के साथ साथ वॉल्यूम में भी ये बड़ा है, यानी यहाँ का डेंसिटी पानी का सबसे ज़्यादा है। It is located on the Narmada river at the town of Narmada Nagar. और ये जो है इंदिरा सागर डैम ये नर्मदा रिवर के ऊपर बनाया गया है। ओके, और ये कहाँ पर है? तो नर्मदा नगर, नर्मदा नगर है, वहीं पे बनाया गया है। और देखिए Punasa in the Khandwa district of Madhya Pradesh in India. और ये इंदिरा सागर डैम जो है, वन मिनट, हाँ, तो इंदिरा सागर डैम जो है ये मध्य प्रदेश डिस्ट्रिक्ट में आपका बना हुआ है, ठीक है, कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारा बान सागर डैम। बान सागर डैम जो है ये एक मल्टीपर्पज़ रिवर वैली प्रोजेक्ट है। कहाँ पर? तो सोन सोन रिवर, सोन रिवर का आप लोग सुने ही नाम, सोन रिवर के ऊपर बना हुआ है in the Ganges basin in Madhya Pradesh, यानी ये भी मध्य प्रदेश में आता है आपका बान सागर डैम। और इसकी जो लंबाई है यानी लेंथ जो है वो 1020 मीटर है, ओके। और इसे फीट में अगर देखा जाए तो 3350 फीट, और इसकी जो ऊंचाई है वह लगभग 67 फीट है, यानी 67 मीटर, सॉरी फीट नहीं मीटर, ओके। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आता है हमारा हीराकुंड, काफ़ी इंपॉर्टेंट डैम हीराकुंड डैम। तो हीराकुंड डैम जो है is built across the Mahanadi river, और ये जो बनाया गया है ये महानदी नदी, महानदी रिवर के ऊपर बनाया गया है। About 15 kilometre from Sambalpur in the state of Orissa in India, यानी उड़ीसा स्टेट में 15 किलोमीटर लंबा ये हीराकुड डैम बनाया गया है। It is the longest earthen dam in the world, यानी पूरे विश्व का सबसे लंबा हीराकुड डैम है, ठीक है, जो कि इंडिया में ही है। चलिए नेक्स्ट, इसे आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है आपका अगारिया डैम, और अगारिया डैम जो है महानदी रिवर के ऊपर बना हुआ है, ये छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है आपका तुंगभद्रा डैम, ये भी इंपॉर्टेंट है। Is considered the biggest dam in Karnataka, तो कर्नाटक का ये सबसे बड़ा डैम है तुंगभद्रा डैम, ठीक है। This multipurpose dam is built across the Tungabhadra river in Hospet, okay. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका कृष्णा सा, कृष्णा राजा सागर डैम, ठीक है। तो कृष्णा राजा सागर डैम, इसके बारे में देखिए। This is the possibly the most famous dam in this area, तो कर्नाटक का ये बहुत ही फेमस डैम है। तो which is located within an equal popular and beautiful tourist spot, क्योंकि ये बहुत ही पॉपुलर जगह और एक टूरिस्ट स्पॉट जो है, स्पॉट जो कि मैसूर, मैसूर को कहा जाता है एक टूरिस्ट स्पॉट, तो यहाँ पर बना हुआ है, इसलिए ये एक भव्य है, ठीक है, कर्नाटक में। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है आपका सूपा डैम। सूपा डैम जो है आपका नॉर्थ कर्नाटक में बना हुआ है और ये काली रिवर के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। In north Karnataka is constructed across Kali river, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट, जितने भी करा रहा हूँ सब इंपॉर्टेंट है, आपको सभी करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट आया आपका अलमाटी डैम। अलमाटी डैम जो है is hydro electric project on the Krishna river. Almatti dam जो है ये आपका कृष्णा रिवर के ऊपर बना हुआ है और ये एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, यानी यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस किया जाता है और ये नॉर्थ कर्नाटका में है, ठीक है।
नेक्स्ट आता है हमारा इंपॉर्टेंट काफ़ी नागार अर्जुन सागर डैम। ओके, तो ये built across the Krishna river, ये कृष्णा रिवर के ऊपर बनाया गया है, forming boundary between Telangana and Guntur district of Andhra Pradesh state. और ये जो है, ये डैम जो है तेलंगाना स्टेट और आंध्र प्रदेश के गुंटूर डिस्ट्रिक्ट से अपना बॉर्डर साझा करता है। The dam and reservoir has the second biggest water reservoir in India, यानी ये सबसे बड़ा, सेकेंड सबसे बड़ा आपका रिजर्वायर है इंडिया में। रिजर्वायर मीन्स जहाँ पे पानी इकट्ठा किया जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है आपका श्रीशैलम डैम। तो श्रीशैलम डैम के बारे में देखते हैं। Is constructed across the Krishna river on the border of Mahabubnagar, Mahbubnagar district, okay, Telangana and Kurnool district, Andhra Pradesh, near Srisailam temple town and is the second largest capacity working hydro electric station in the country. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, देखिए कैसे श्रीशैलम डैम जो है आपका तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से सटा हुआ है, ठीक है, और ये कृष्णा रिवर के ऊपर बना हुआ है, इसे आपको याद रखना है। और साथ ही साथ ये second largest capacity working hydro electric station है, यानी यहाँ से जो है इंडिया में सेकेंड लार्जेस्ट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है आपका मिट्ठूर डैम। मिट्ठूर डैम जो है is one of the largest dam in India. India का एक ये लार्जेस्ट डैम है and also the largest in Tamil Nadu, और तमिलनाडु का ये सबसे बड़ा डैम है और इंडिया का बहुत सौ में से, बहुत सा में से एक बड़ा डैम है, ठीक है। Located across the river Kaveri where it enters the plain, तो ये कावेरी रिवर के ऊपर बनाया गया है मिट्ठूर डैम, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट देखिए कलानी डैम। कलानी डैम जो है आपका इज एन एंशियंट डैम, ये एक प्राचीन डैम है, यानी ये बहुत प्राचीन समय में बनाया गया था। It is built across the Kaveri river, इसे कावेरी रिवर के ऊपर बनाया गया है, flowing from Tiruchirappalli district to Thanjavur district Tamil Nadu, ठीक है। ये मतलब तमिलनाडु में आपका तिरुचिपल्ली डिस्ट्रिक्ट से लेकर आपका थंजावुर डिस्ट्रिक्ट तक ये फैला हुआ है आपका कलानी डैम तमिलनाडु में, ओके। और ये कहाँ बनाया गया है? तमिलनाडु में बनाया गया और कावेरी नदी के ऊपर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आता है आपका अमरावती डैम। क्या है? अमरावती डैम। तो Amaravati dam is a dam constructed across the Amaravati river, it is located at Amaravati Nagar. तो अमरावती नगर के पास ये बनाया गया है। 25 किलोमीटर का इसका देखिए 25 किलोमीटर साउथ ऑफ उदम, उदुमलपेट, ठीक है, उदुमलपेट जो है on S H seventeen in the Indira Gandhi wildlife sanctuary, इससे 25 किलोमीटर के दायरे में बनाया गया है इसे। Tiruppur district in the Indian state of Tamil Nadu, Tamil Nadu के तिरुपुर डिस्ट्रिक्ट में ये बनाया गया है अमरावती डैम। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है आपका कृष्णागिरी डैम। कृष्णागिरी डैम जो है आपका, देखिए Krishnagiri dam is a dam that spans the Thenpennai river, Thenpennai Pennai river के ऊपर ये बनाया गया है by the village of Dadu Ganahali, ठीक है, located in Krishnagiri district Tamil Nadu, और ये तमिलनाडु के कृष्णागिरी डिस्ट्रिक्ट में बन, हाँ लोकेटेड है। नेक्स्ट आता है आपका पेरियार डैम, काफ़ी इंपॉर्टेंट पेरियार डैम, और इसका पूरा नाम है क्या, Mulla Periyar dam is a masonry gravity dam on the Periyar river. तो देखिए इसे याद करना इजी है, पेरियार डैम पेरियार नदी के ही ऊपर बनाया गया है in the Indian state of Kerala. तो केरल यानी केरला के आ, पेरियार नदी के ऊपर इसे बनाया गया है। It is located 881 metre above sea level, और ये सी लेवल से 881 मीटर ऊंचाई पे बनाया गया है, यानी बहुत ही ऊंचाई पे ये बनाया गया है आपका पेरियार डैम। चलिए नेक्स्ट और लास्ट देखिए आपका इडुकी डैम। इडुकी बांध जो है is a first arch dam of Asia, यानी ये सबसे पहले एशिया का सबसे पहला डैम है जिसे इंजीनियरिंग द्वारा आर्किटेक्चर द्वारा बनाया गया, and the second in the world, और दुनिया में सेकेंड है ये। Towering 555 फीट इन हाइट, और हाइट में ये 555 फीट का है, एंड 650 फीट इन विड्थ, और चौड़ाई में 650 फीट का। The dam lies between two huge mountain known as Kuravamala and Kurathimala, ठीक है, ये दो आपका माउंटेन रेंज है, इस दो के बीच ये इडुकी बांध बनाया गया है, ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। तो चलिए ये था आपका सारा इंपॉर्टेंट डैम, आई होप आपको समझ में आया हो। तो चलिए अब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.